नमस्कार, बात तो चुभेगी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज लेकर आई हूं एक ऐसी बात जो भ्रष्टाचारियों को बड़ा चुभेगी, क्योंकि भ्रष्टाचारियों पर अब चुन चुन के एक्शन लिया जा रहा है, हर एक चोर को पकड़ा जा रहा है और ऐसा एक्शन हो रहा है जिससे सारे भ्रष्टाचारी डर के साए में जी रहे हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Mahadev betting app case जिसे कौन भूल सकता है। लोगों से 6,500 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी के बाद महादेव ऐप काफी चर्चा में आ गया था। जूस बेचने वाले एक शख्स ने इस ऐप के जरिए लोगों को बड़ा चूना लगाया था और अब छत्तीसगढ़ के भिलाई में एक साधारण जूस विक्रेता से महादेव ऐप के सट्टेबाजी सरगना बनने वाले Saurabh Chandrakar का सफर समाप्ति पर पहुंच चुका है। जी हां, बड़ी खबर यह है कि Mastermind Saurabh Chandrakar को Dubai में गिरफ्तार कर लिया गया है। भारतीय जांच एजेंसियों को बड़ी सफलता हाथ लगी है। तो चलिए आज अपने शो में आपको बताऊंगी कि क्या-क्या एक्शन हुआ है, कैसे गिरफ्तारी हुई और इस एक्शन से क्यों डर गए हैं कुछ बड़े नेता और कुछ बड़े-बड़े बॉलीवुड स्टार्स, जो बात कुछ लोगों को बड़ा चुभेगी। Mahadev betting app का Mastermind Saurabh Chandrakar डिटेन हो चुका है। एक हफ्ते के अंदर उसे भारत भी लाया जाएगा। भारत के केंद्रीय जांच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की पहल पर Interpol ने यह बड़ी कार्रवाई की है और Dubai पुलिस ने उसे हिरासत में लिया है। ईडी की रिक्वेस्ट पर सीबीआई और विदेश मंत्रालय ने यह बड़ी कार्रवाई की है और इस कार्रवाई से बवाल मच गया है। ये गिरफ्तारी अत्यंत गोपनीय तरीके से की गई, जिसमें केवल कुछ शीर्ष अधिकारियों को इसकी जानकारी थी। खबर यह है कि चंद्राकर को आसानी से गिरफ्तार करने के लिए कार्रवाई को पूरी तरह से गुप्त रखा गया था। इस ऑपरेशन की सफलता में दुर्ग रेंज के पुलिस महानिरीक्षक आईजीपी राम गोपाल गर्ग का योगदान काफी महत्वपूर्ण रहा। उन्होंने सीबीआई में अपने अनुभव का उपयोग करते हुए चंद्राकर की हर गतिविधि पर नजर रखी और सीआईडी के माध्यम से एक अनूठी अनुरोध प्रक्रिया चलाई। उन्होंने जुलाई 2024 में गृह मंत्रालय को तत्काल अनुरोध भेजा, जिससे प्रोविजनल अरेस्ट और प्रत्यर्पण प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया गया। एक और बड़ी बात आपको बताते हैं, Saurabh Chandrakar को पिछले साल दिसंबर में UAE की पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। तब से वो पुलिस कस्टडी में ही था। ईडी के ही एक्शन पर 2023 में सौरभ को डिटेन किया गया था। तकरीबन 10 महीना बीतने के बाद उसे भारत लाने की कवायद शुरू की गई है। करीब एक हफ्ते के अंदर Saurabh Chandrakar को भारत लाया जा सकता है। Saurabh Chandrakar का प्रत्यर्पण प्रक्रिया अंतिम दौर में है। इस मामले में विदेश मंत्रालय की मदद से UAE सरकार से प्रत्यर्पण की मंजूरी मिल गई है और बहुत जल्द Saurabh Chandrakar भारत में होगा। बताया जा रहा है कि UAE के अधिकारियों ने भारत सरकार और सीबीआई को Saurabh Chandrakar की गिरफ्तारी के बारे में जानकारी दी है। सभी औपचारिकताएं को पूरा करने की प्रक्रिया पूरा करने के बाद प्रोविजनल अरेस्ट पर उसे भारत लाया जाएगा। पर इस एक्शन ने कईयों की नींद उड़ा दी है। बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े स्टार्स डरे हुए हैं। कुछ बॉलीवुड के स्टार्स बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं, क्योंकि इस मामले में ईडी ने जिन चौदह लोगों को आरोपी बनाया था वो बड़ी हस्तियां हैं। तो कौन-कौन है चौदह आरोपी जिस पर गाज गिर सकती है वो आपको बताएंगे। पर आखिर ये पूरा स्कैम क्या है ये जरा जान लेते हैं। Mahadev betting app online सट्टेबाजी के लिए बनाया गया था। इस पर users poker, card games, chance games नाम से लाइव गेम खेलते थे। ऐप के जरिए क्रिकेट, बैडमिंटन, टेनिस, फुटबॉल जैसे खेलों और चुनाव में अवैध सट्टेबाजी भी की जाती थी। अवैध सट्टे के नेटवर्क के जरिए ऐप का जाल तेजी से फैला और सबसे ज्यादा खाते छत्तीसगढ़ में खुले। इस ऐप से धोखाधड़ी के लिए एक पूरा खाका बनाया गया था। Mahadev betting app कई ब्रांच से चलता था। छत्तीसगढ़ के भिलाई के रहने वाले Saurabh Chandrakar और Ravi Uppal Mahadev online book app के मेन प्रमोटर हैं। ये अपनी गतिविधियां Dubai से संचालित करते थे। हर ब्रांच को Saurabh Chandrakar और रवि उप्पल फ्रेंचाइजी के रूप में बेचते थे। यूजर को सिर्फ शुरुआत में फायदा और बाद में नुकसान होता था। फायदे का अस्सी फीसदी हिस्सा दोनों अपने पास रखते थे। इसे ऐसे बनाया गया था कि सिर्फ तीस फीसदी यूजर जीतते, बाकी हार जाते। इस ऐप के जरिए हुई कमाई को हवाला के जरिए होटल, कारोबार और फिल्मों में लगाया गया था। इस ऐप के काले कारनामे आपको आगे बताऊंगी, पर आरोपियों पर एक नजर डाल लेते हैं। इक्कीस अक्टूबर 2023 को ईडी ने इस मामले में अपनी पहली चार्जशीट दाखिल की, जिसमें Saurabh Chandrakar और रवि उप्पल सहित चौदह आरोपियों को नामजद किया गया। बड़ी बात यह है कि इस मामले में कई बॉलीवुड स्टार्स का भी नाम सामने आया और कईयों से पूछताछ भी की गई। इस लिस्ट में हुमा कुरैशी, आदित्य रॉय कपूर, कपिल शर्मा, शक्ति कपूर, श्रद्धा कपूर, बोमन ईरानी और कुणाल खेमू जैसे बड़े-बड़े स्टार्स का नाम भी सामने आ चुका है। इनकी शादी में wedding planner, dancer, decorator Mumbai से हायर किए गए। इसकी शादी में मशहूर सिंगर आतिफ असलम, भारती सिंह, राहत फतेह अली खान, सनी लियोनी, अली असगर, भाग्यश्री, विशाल ददलानी, पुलकित, टाइगर श्रॉफ, कीर्ति खरबंदा, नेहा कक्कड़, नुसरत भरूच, अली अवराम और कृष्णा अभिषेक जैसे कई दिग्गज शामिल हुए थे। सरकार ने इस बैटिंग ऐप पर बैन लगाने से पहले 2023 में कुल एक सौ अड़तीस ऑनलाइन बैटिंग ऐप और चौरानवे डिजिटल लोन ऐप पर बैन लगाया था।
ईडी के मुताबिक Saurabh Chandrakar की शादी में इवेंट मैनेजमेंट कंपनी को हवाला के जरिए 112 करोड़ रुपए का भुगतान किया गया था। वहीं होटल की बुकिंग के लिए 42 करोड़ रुपए की रकम कैश के जरिए भुगतान किया गया था। परिवार को लाने ले जाने के लिए निजी जेट किराए पर लिए गए। शादी में परफॉर्म करने के लिए सेलिब्रिटीज को बुलाया भी गया था और उन्हीं सेलिब्रिटियों से पूछताछ भी हो चुकी है। अब आपको एक और बड़ी जानकारी देते हैं। केंद्र सरकार ने 5 नवंबर 2023 को Mahadev Betting App समेत अवैध सट्टेबाजी वाले 22 ऐप और वेबसाइटों को ब्लॉक करने का आदेश दिया था। ईडी की सिफारिशों के बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अधिनियम की धारा 69 ए के तहत आदेश जारी किए गए थे। महादेव ऑनलाइन सट्टेबाजी ऐप मामला तब सुर्खियों में आया था जब ईडी ने दावा किया कि उसने एक कैश कुरियर के ईमेल स्टेटमेंट को रिकॉर्ड किया है, जिसमें खुलासा हुआ है कि छत्तीसगढ़ के तत्कालीन मुख्यमंत्री BhupeshBaghel ने UAE में स्थित ऐप प्रमोटरों से कथित तौर पर 508 करोड़ रुपए लिए थे। हालांकि बघेल ने आरोपों को खारिज कर दिया था, पर अब बघेल भी फंसते नजर आ रहे हैं। ऐसा कहा जाता है कि इसके सट्टेबाजी का कारोबार छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र सहित भारत के कई राज्यों में फैला हुआ है। भारत इसके फरार होने के बाद से ही गिरफ्तारी की जुगत में लग गया था। उसने इंटरपोल से संपर्क किया था। आपको बता दें कि इंटरपोल ने भारत के साथ उसके लोकेशन के बारे में सीबीआई और ईडी से जानकारी साझा किया था, तब जाकर दुबई पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया है। चंद्राकर की विदेश की कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती रहती है। विदेश में आलीशान घर और हाई प्रोफाइल वाली शादी का वीडियो भी चर्चे में रहा। ऐसा भी बताया जा रहा है कि दाऊद इब्राहिम के भाई से भी Saurabh Chandrakar के रिश्ते हैं। जांच एजेंसियों को डी कंपनी से भी कनेक्शन का इनपुट मिल चुका है। वहीं देश के कई राज्यों में महादेव ऐप के खिलाफ केस भी दर्ज है। Mahadev Betting App और उसके प्रमोटरों के खिलाफ मुंबई पुलिस ने 8 नवंबर 2023 को केस दर्ज किया था। आरोपियों पर चिट करने और जुआ खेलाने का आरोप भी लगे थे, जिसमें मांगुटा पुलिस थाने में Saurabh Chandrakar, रवि उप्पल के साथ करीब 35 लोगों के केस दर्ज हुए थे, जिसको बाद में मुंबई क्राइम ब्रांच को सौंपा गया था और बाद में उसकी जांच की गई, जिसके लिए एक एसआईटी भी बनाई गई थी। एफआईआर दर्ज होने के बाद पता चला कि आरोपी ने लोगों को करीब 15,000 करोड़ रुपए का चूना लगाया था। तो महादेव ऐप सट्टेबाजी का मामला 2019 में पहली बार सामने आया था। अब तक 19 में से 9 आरोपी गिरफ्तार किए जा चुके हैं और जांच जारी है। चंद्राकर की गिरफ्तारी से कई अन्य रहस्यों के खुलासे की उम्मीद है और इस मामले के अन्य पहलुओं पर भी गंभीर कार्रवाई की जाएगी। और जैसे ही चंद्राकर को भारत लाया जाएगा, वैसे ही बड़े-बड़े एक्शन की तैयारी है। और इस खबर को सुनते ही बड़े-बड़े बॉलीवुड के स्टार्स, कुछ बड़े नेता काफी ज्यादा परेशान हो गए हैं और ये बात उन सभी को बड़ा चुभ रही है। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।